हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज इस कंपनी के बारे में हम बात करने वाले हैं। पंद्रह सौ पैंसठ करोड़ की कंपनी है और चौंतीस रुपये तीस पैसे का करंट प्राइस है। और यकीन मानिए ये चौंतीस रुपये एक दिन आपको तीन हज़ार होते हुए भी दिख सकता है। लेकिन देखिए जब भी किसी कंपनी में इन्वेस्ट करें तो कम से कम आठ से दस साल के लिए, कोई एक दिन में ये नहीं होगा कि तीस रुपये से तीन हज़ार पहुँच गया, लेकिन आठ दस साल रखेंगे तो डेफिनेटली ये कंपनियाँ ऐसी हैं कि अच्छे रिटर्न देंगी, सौ गुना आराम से हो सकती है। तो ऐसी ये कंपनी हम फिर लाए हैं आज, फंडामेंटली अच्छी है। देखिए छियालीस का हाई गया था, ग्यारह रुपये इसका लो था। बुक वैल्यू इसकी चार रुपये छिहत्तर पैसे। पी महंगा है अभी, अभी इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है, अभी थोड़ा सा इसको नीचे आने दीजिए, फिर जाके थोड़ा देख लीजिएगा। और चौबीस का R O E, R O C है लगभग इक्कीस का। देखिए पहले बता देना चाहता हूँ, इन्वेस्ट करने ना करने की कोई सलाह नहीं है। अगर करना चाहते हैं तो एक बार खुद के एनालिसिस भी ज़रूर कर लें। मैं सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बताता हूँ, अच्छे Stocks हैं इसलिए बता रहा हूँ। अगर इन्वेस्ट करते हैं तो आप अपने रिस्क पे कीजिएगा। इसका देखिए जो एंट्री लेवल हो सकता है वो हो सकता है पहला तीस के बाद तीस से नीचे जैसी आए इसको एक्यूमुलेट शुरू किया जा सकता है और पच्चीस तक ये हद से हद नीचे आ सकता है, ये वाला जो इसका लेवल है यहाँ तक। लेकिन देखिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ आप उसको ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम को। वहाँ आपको सारी जानकारी Share market की हमेशा मिलती रहती है, पल पल की न्यूज़ वहाँ मिलती है आपको, तो उसे ज़रूर ज्वाइन कर लें। क्योंकि देखिए हर न्यूज़ पर वीडियो बनाना संभव नहीं है, लेकिन वहाँ हम पोस्ट कर देते हैं तो वहाँ आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अगर देखिए इस कंपनी के हम कॉन्ज और प्रोज की बात करें तो कॉन्ज है कि सात गुना अपने बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड कर रहा है अभी, लेकिन ये कई बार हो जाता है देखो, क्योंकि अच्छे प्रॉफिट कंपनी करती है तो बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड करने लगती है। साथ ही साथ देखें तो कंपनी जो है इसने रिटर्न ऑन इक्विटी जो दिया है सिर्फ साढ़े तेरह का दिया है, लेकिन अच्छी बात देखिए इसमें यह है कि एक गुड क्वार्टर की इसकी संभावना है और सी ए जी आर जो रहा है इसका प्रॉफिट ग्रोथ का वो रहा है तेईस दशमलव छः परसेंट का, जो कि एक काफ़ी अच्छा सी ए जी आर हम मान सकते हैं इसको। अगर इसके पेयर कंपैरिजन देखें तो आप देखेंगे रत्नामाली मेटल्स, सियाम मेटालिक्स और ऊषा मार्टिन, तो काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनियां हैं जो इसके पेयर कंपैरिजन में आती हैं। स्टील सेक्टर की ये जुड़ी हुई कंपनी है, यहाँ आप देख सकते हैं, देखिए स्टील सेक्टर है और मीडियम इंडस्ट्री है, ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। बात करें अगर इसके हम सेल्स की, ईयरली सेल्स, तो देखिए दो हज़ार पंद्रह में एक सौ बयानवे करोड़ हुआ करती थी, अब हो गई है एक हज़ार चौबीस करोड़, लगभग लगभग पाँच गुना तक बढ़ चुकी है ये सिर्फ और सिर्फ सात सालों में। तो काफ़ी अच्छी सेल्स ग्रोथ कंपनी ने हमें दिखाई है। अगर हम इसके प्रॉफिट देखें नीचे चल के तो देखिए जो एक करोड़ के हुआ करते थे दो हज़ार पंद्रह में, वो अब हो गए हैं बाईस करोड़ के। पिछले साल जो है थोड़े अच्छे थे, सत्ताईस करोड़ के थे, इस बार थोड़े से डाउन हुए हैं, कोई बात नहीं। लेकिन देखिए बीच में जीरो भी थे, लेकिन अब जो है कंपनी अच्छे प्रॉफिट करने लगी है, काफ़ी शानदार प्रॉफिट दिखा रही है। और यहाँ आप देखिए ये देखिए आप, सेल्स ग्रोथ पाँच सालों में चौबीस परसेंट से है, प्रॉफिट ग्रोथ देखिए चौबीस परसेंट पाँच सालों में और तीन सालों में अड़तालीस परसेंट। इस साल थोड़ा सा डाउन रही है, लेकिन सी ए जी आर देखिए पिछले तीन सालों से एक सौ छियासठ परसेंट की सी ए जी आर से रिटर्न कंपनी दे रही है। साथ ही साथ देखें इसके रिजर्व और कर्जे, तो देखिए जहां 18 करोड़ के रिजर्व होते थे 208 करोड़ हो गए हैं और कर्जा जहां 55 करोड़ का था वहां बढ़ गया है, ये भी 144 करोड़ हो गया है। लेकिन रिजर्व ज़्यादा हैं और कर्जा कम है, तो बहुत घबराने वाली कोई ऐसी बात नहीं है इसमें। अगर हम इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं तो पैंसठ परसेंट है, लेकिन यहाँ एक नेगेटिव पॉइंट आता है कि ये सत्तर परसेंट था, सत्तर से पैंसठ हो गया है। इसमें भी लॉजिक है थोड़ा सा। देखिए जो पाँच परसेंट इन्होंने सेल किया है उसमें इन्होंने अपनी जो कंपनी है इसके लिए फंड जुटाया था थोड़ा सेल करके, तभी ये सेल किया गया है। और देखिए जो एफ आई आई कभी हुआ नहीं करते थे वो हो गए हैं सवा तीन परसेंट और डी I आई भी धीरे धीरे एंट्री ले रहे हैं। पहले बिल्कुल देखिए जीरो थे, अभी जो है थोड़े सी एंट्री इन्होंने ली है और लगभग इकतीस परसेंट है पब्लिक के पास। तो शानदार एक शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखता है। इस पब्लिक में भी देखिए एक ये हैं, ये नाम आप देखिएगा, अशोक कुमार बंसल, इनके पास दो परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग है। यहाँ देखिए two point one nine percent. और अगर हम नीचे चलें और तो ये देखिए Elora India opportunity fund limited, तो म्यूचुअल फंड ने भी इसमें पैसे लगा रखे हैं, लगभग पौने दो परसेंट की हिस्सेदारी। फिर शशि बंसल जी हैं, एक डेढ़ परसेंट की हिस्सेदारी इनके पास है इसकी। तो काफ़ी अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है अभी। कंपनी का देखिए नाम देख सकते हैं, Rama steel tube limited. और ये क्या कामकाज करती है यहाँ देखिए, manufacturing and sale black pipe and tubes. तो ब्लैक पाइप और ट्यूब्स को ये मैन्युफैक्चरिंग भी करती है, साथ ही साथ सेल्स भी करती है। इसके साथ गैल्वनाइज पाइप जो हमारे जंग रोधी पाइप होते हैं उसको भी ये बनाती है। तो बहुत अच्छा कामकाज कंपनी का है। और कहाँ कहाँ सप्लाई है देखिए इसकी, रियल इस्टेट में, डिफेंस में, टेलीकॉम में, इरिगेशन और इंफ्रा। तो बहुत अच्छी जगह कंपनी सेल करती है, बहुत अच्छी सेल करती है। अगर हम इसका रेवेन्यू स्प्लिट देखें तो जो इसका ट्यूब है और पाइप गैल्वनाइज वाले उससे 25 परसेंट आता है, इलेक्ट्रिसिटी वाले से आता है इसका 20 परसेंट और स्ट्रक्चर स्टील से आता है 50 परसेंट। बहुत बड़ा अमाउंट है ये। और साथ ही साथ सीट्स वगैरह से आता है इसका पाँच परसेंट का रेवेन्यू। तो काफ़ी अच्छा रेवेन्यू भी कंपनी जनरेट कर रही है। और अगर हम भौगोलिक स्थिति देखें तो डोमेस्टिक में आता है इसका बयासी परसेंट, मतलब इंडिया से। और एक्सपोर्ट देखिए इसका बढ़ा है, जो 2020 में चार परसेंट था, अब 21 में हो गया था अट्ठारह परसेंट, तो अट्ठारह परसेंट आता है एक्सपोर्ट से इसका। एक्सपोर्ट बढ़ रहे हैं कंपनी के, ये अच्छी बात है। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट देखिए आप, तो ये चार यूनिट हैं, साठ हज़ार मीट्रिक टन यूपी से, और जो महाराष्ट्र में वहाँ से एक लाख बत्तीस हज़ार मीट्रिक टन, आंध्र प्रदेश से बहत्तर हज़ार। तो टोटल जो है ये लोग दो लाख चौंसठ हज़ार मीट्रिक टन पर एनुअल प्रोडक्शन करते हैं। देखिए साथ ही साथ अपना जो है ये कैपेसिटी का एक्सपेंशन भी कर रहे हैं, बीस हज़ार मीट्रिक टन का प्लांट नाइजीरिया में लगा रहे हैं और इसी के साथ तीस हज़ार मीट्रिक टन जो इनका महाराष्ट्र में है वहाँ कैपेसिटी ये बढ़ा रहे हैं।
पूरे इंडिया में इनका नेटवर्क है, पैन इंडिया में पूरे में, तो काफ़ी अच्छा है। साथ ही साथ अगर इनके हम क्लाइंट देखें तो अक्रॉस इंडिया में है और देखिए कौन-कौन है, सेल है, गेल है, एयरटेल, बीएसएनएल, तो बहुत अच्छी अच्छी कंपनियां इसकी क्लाइंट हैं। तो दोस्तों देखिए अच्छी कंपनी हो सकती है, लेकिन फिर भी लॉन्ग टर्म के लिए हमेशा जिसमें भी इन्वेस्ट करें किसी भी कंपनी में तो लॉन्ग टर्म के लिए करें। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।